वेलकम व्यूअर्स, इस वीडियो में हम प्लस प्लस का एक प्रोग्राम जो है ना सॉल्व करेंगे। तो ये प्रॉब्लम जो है इसमें सिंपल जो आप ये जो हेडलाइन है आप इसे पढ़ें तो आपको समझ आएगा कि लिखा हुआ है कि अब write a program that inputs two numbers from users and find if the second number is square of first. ये सिंपल सा प्रोग्राम है कि आपने फर्स्ट नंबर एंटर करना है, उसके बाद सेकंड नंबर एंटर करना है। जो सेकंड नंबर होगा वो स्क्वायर होगा फर्स्ट नंबर का। जो नीचे यहाँ पे नीचे राइट किया हुआ है कि second number is square of first number. तो चलिए चलते हैं और इस प्रॉब्लम को ना हम सॉल्व करते हैं। अभी हमने जो है ना प्रॉब्लम को अंडरस्टैंड किया है, तो अब हम राइट करेंगे यूज़र से हमने दो नंबर लेने हैं। असल में ये जो प्रॉब्लम था ना इसमें हमारे पास ये है कि जो फर्स्ट जो हमने नंबर इंटर करना है ना, अगर हम इसका जो स्क्वायर लें वो जो सेकंड नंबर है ना वो इसके इक्वल हो, तो इसका मतलब ये है कि जो जैसे यहाँ पे मैंने <clears throat> तीन और नाइन लिखा है तो इसका मतलब है तीन को मल्टीप्लाई करें थ्री से, तो इसका जो है ना रिज़ल्ट हमारे पास क्या आएगा नाइन। तो इस तरह का हमने एक जो सिंपल सा हमने प्रोग्राम बनाना है। तो उसके लिए हमने दो वेरिएबल बनाएंगे, इंटीजर टाइप के आप बना लें दो वेरिएबल्स। एक मैं कह देता हूँ नम जो है ना, जो नंबर वन है, इसके बाद जो दूसरा नंबर है उसका नाम मैं रख लेता हूँ नम टू। इस तरह से मैंने दो वेरिएबल के नाम रख लिए हैं। इससे इसके बाद ना आपने यूज़र से जो है ना दोनों जो नंबर हैं इनमें इनपुट करा लेनी है। तो आपने ये है इनको जो है ना input C out enter the first number and then C N जो है ना फर्स्ट नंबर हमने इनपुट करा लिया। देन हमने ना इस, इसी तरह हमने सेकंड नंबर इनपुट कराना है, तो हम सेकंड नंबर इनपुट कराएंगे। इस तरह हमारे पास ये जो न, दो नंबर है हमने इनपुट करा लिए हैं। अब हमने कंडीशन चेक करनी है कि जो हमारा फर्स्ट नंबर है वो जो उसका स्क्वायर जो है वो सेकंड नंबर के इक्वल है या नहीं है। इसके लिए जो आपने सिंपल जो है ना उसकी इफ़ की कंडीशन लगानी है और उसके अंदर ना जो नंबर वन है और नंबर वन को आपस में मल्टीप्लाई करके ना इक्वल टू इक्वल टू अगर नंबर टू के है तो देन जो आपका जो सेकंड नंबर है ना वो स्क्वायर ऑफ होगा फर्स्ट नंबर के। तो सिंपल सी कंडीशन लिखनी है, तो हम लिखते हैं वो कंडीशन। इस जो इफ़ है ना इसके इस इफ़ के अंदर हमने वो कंडीशन लगानी है कि जो फर्स्ट नंबर है उसका जो स्क्वायर है वो सेकंड नंबर के इक्वल आना चाहिए। अगर ये कंडीशन हमारे पास ट्रू होगी तो हम नीचे जो है ना वो प्रिंट कराएंगे जो हमने प्रॉब्लम के अंदर देखी थी।
हाँ, यहाँ पर अक्सर जो है ना स्टूडेंट्स वो जो मिस्टेक करते हैं, यहाँ पे इक्वल टू इक्वल टू नहीं डालते, बल्कि वो यहाँ पे ना एक इक्वल डाल के ना छोड़ देते हैं। तो आपने ये याद रखना है, यहाँ पे इक्वल टू इक्वल टू जो ऑपरेटर है ना यहाँ पे वो डालना है, तो ये मिस्टेक नहीं करनी आपने। तो जो फर्स्ट नंबर है उसका स्क्वायर होगा equal to equal to second number के। तो ये हमारे पास है। इसके नीचे ही हमने जो हमने जो प्रॉब्लम था ना उसके अंदर हमने देखी था देखा था कि हमने जो फर्स्ट नंबर इंटर कराया और उसका जो स्क्वायर है वो सेकंड नंबर के इक्वल है। तो लास्ट में जो आउटपुट हमने करानी थी वो ये चीज़ थी, इस चीज़ को हमने आउटपुट कराना है। तो जाके हम इसे चेक करते हैं, अगर ये कंडीशन ट्रू होगी तो हमारे पास आउटपुट आएगी, अगर ये कंडीशन फॉल्स हुई तो हमारे पास कोई आउटपुट नहीं आनी। तो अब हम इस प्रोग्राम को रन करते हैं और देखते हैं इसकी आउटपुट जो है ना first number equal to equal to second number है या नहीं है। तो आपने प्रोग्राम को रन कर लेना है और फर्स्टली जो नंबर है मैं इंटर करा रहा हूँ तीन, इसके बाद जो सेकंड नंबर है मैं इंटर कराऊँगा नाइन। हाँ, तो आप देख सकते हैं नीचे से हमारे पास ये आउटपुट आ गई है कि second number is square of first number. तो ये सिंपल सा प्रोग्राम था जिसमें हमने जो दो नंबर इंटर कराने थे और जो सेकंड नंबर है वो स्क्वायर ऑफ होगा फर्स्ट नंबर। जाए कि आपको ये जो प्रॉब्लम था समझ आ गया होगा। तो आप मेरा चैनल को लाइक करें और सब्सक्राइब करें और जो प्लेलिस्ट है इसको फॉलो कर लें, इसमें मैं मज़ीद भी जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कराऊंगा आपको। Thank you.